So hey guys, this is your Rohit और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Xiaomi के नए लैपटॉप के बारे में। दोस्तों, Xiaomi ने कल ही अपनी एक नई ब्रांड लैपटॉप जो कि है Xiaomi का Mi Notebook Air Launch किया है। दोस्तों, Xiaomi एक ऐसी कंपनी INDIA की जो कि एक बहुत ही फास्टली ग्रो करने वाली टेक कंपनी है। दोस्तों, Xiaomi जब INDIA में आई तो सबसे पहले वो अपनी स्मार्टफोन्स को लाई, उसके बाद उन्होंने छोटी मोटी एसेसरीज जैसे कि एक ऑटोमेटिक टूथब्रश, एक ऑटोमेटिक हैंड वॉच और बहुत सारी स्मार्ट टीवी, एंड्रॉयड टीवी लेके आई। अब दोस्तों, Xiaomi अपनी एक नई प्रोडक्ट जो कि है Xiaomi का Mi Notebook Air Launch कर दिया है INDIA में, और वो कह रही है कि वो INDIA में बहुत ही अच्छी सेलिंग होने वाली है और उसमें जो आपको फीचर्स मिलता है, जो आपको स्पेक्स मिलता है, वो बहुत ही तगड़ा मिलता है और सभी लैपटॉप से। तो दोस्तों, क्या वाकई ये सही है? Xiaomi का जो ये सभी जो एसेसरीज थी, ये गैजेट्स थी, ये तो सही है, पर दोस्तों क्या Xiaomi अपनी इस लैपटॉप की दुनिया में Mi आगे बढ़ पाएगा? तो दोस्तों, बेसिकली आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि Xiaomi के क्या है कुछ अंदर की बात। तो दोस्तों, Xiaomi हर समय चाहा है कि वो सभी कंपनीज को, चाहे वो कोई स्मार्टफोन्स कंपनी हो या फिर कोई लैपटॉप कंपनीज हो या फिर कोई भी गैजेट्स की कंपनी हो, वो चाहता है कि वो सब वो सभी चीज़ों में सबसे आगे रहे। दोस्तों, मैंने पहले भी एक वीडियो में बताया था कि Xiaomi के जो स्मार्टफोन्स होते हैं, जो भी चाइनीज़ के स्मार्टफोन्स होते हैं, वो इतने सस्ते क्यों होते हैं। दोस्तों, बेसिकली होता क्या है कि Xiaomi जो भी अपने स्मार्टफोन्स को बनाती है वो अपने स्मार्टफोन्स में कोई ज़्यादा रिसर्च नहीं करती है, अपने रिसर्च में कुछ खर्च ही नहीं करती है। बेसिकली वो जो स्मार्टफोन के पार्ट्स होते हैं जैसे कि RAM, ROM, processor, cameras, battery, display सब खरीदती है और उसे पैक करती है और आपको मार्केट में ये दे देती है। और दोस्तों, और इनकी जो रिसर्च है वो उन अपने स्मार्टफोन्स के जो भी रिसर्च होती है एक जरा भी नहीं करती है, बस स्मार्टफोन्स के जो पार्ट्स है उनको उठाई, उनके बिल्डअप किया और मार्केट में नई स्मार्टफोन्स की लॉन्च कर दिया। पर दोस्तों, जो भी बड़ी कंपनीज है, चाहे वो सैमसंग हो, मैंने पहले बताया था आपको ये सब चीज़ें, सैमसंग, एप्पल या फिर कोई बड़ी कंपनीज है, एच टी सी है, वो अपनी रिसर्च पर जितनी खर्च करती है ना, उतना Xiaomi का जितना नेटवर्थ होता है एक साल का, उनसे कई ज़्यादा खर्च करती है इन सभी कंपनीज रिसर्च में। दोस्तों, बेसिकली MI के लैपटॉप जो आ रही है अभी, हमें नहीं लगता है कि ये लैपटॉप ज़्यादा सेलिंग हो पाएगी INDIA में, क्योंकि दोस्तों अभी टेक्निकल गुरुजी ने कल एक वीडियो बनाया कि the world fastest phone has more RAM than Mi laptop. दोस्तों, ये कहने का मतलब एक ही है कि Mi Laptop को INDIA में उतने अच्छी नज़र से नहीं देखा जा रहा है। सो बेसिकली मुझे लगता है कि ये लैपटॉप INDIA में नहीं बिकेगी और इनकी जो प्रोडक्ट है ये बहुत नीचे गिरेगी। अभी आपको मार्केट में डेल कंपनी के लैपटॉप, एचपी के लैपटॉप, लेनोवो के लैपटॉप, आसूस के लैपटॉप, एसर के लैपटॉप देखने को मिलती है।
पर दोस्तों अभी Xiaomi अपनी एक नई प्रोडक्ट जो कि है Xiaomi का Mi Notebook Air ला दिया है और वो चाह रही है कि वो इंडियन मार्केट में अपनी लैपटॉप की भी आगे बढ़ा पाए, ग्रो कर पाए। दोस्तों जो भी डेल कंपनीज हैं या फिर एच पी कंपनीज हैं या एप्पल हो, Macbook हो, वो अपनी जो रिसर्च पे काम करती है ना, वो बहुत ही लंबे टाइम से काम करती है और उसके बाद ही अपने प्रोडक्ट को लाती है और अपने जो उनके सॉफ्टवेयर है, उनके जो हार्डवेयर हैं, उनके जो ऑप्टिमाइजेशन है बहुत ही अच्छा होता है Xiaomi के लैपटॉप से या Xiaomi के स्मार्टफोन से मैं कहता हूँ तो। दोस्तों बेसिकली डेल की जो कंपनी है ये अपनी नई लैपटॉप जब भी लॉन्च करती है या फिर कोई भी एचपी कंपनी कोई लैपटॉप लॉन्च करती है तो अपनी एडवर्टाइजमेंट नहीं करती है, क्योंकि उनकी लैपटॉप जो है वो बिकनी ही है, उनकी लैपटॉप सेल होनी ही है। क्योंकि दोस्तों उनकी एक रेपुटेशन है, उनकी एक रिसर्च की टाइमिंग है, उनकी जो ऑप्टिमाइजेशन है सॉफ्टवेयर की बहुत ही अच्छी होती है इन सभी लैपटॉप्स की तुलना में अगर बात करते हैं तो। तो Xiaomi मतलब कि एक ऐसी सोच में है कि वो अपनी सभी गैजेट्स को INDIA में लाकर वो बहुत ही आगे बढ़ेगा। पर दोस्तों अभी नरेंद्र मोदी ने मोदी जी ने अभी आत्मनिर्भर भारत का अभियान चलाया और उन्होंने कहा कि लोकल वोकल बनो। दोस्तों अभी आपको सैमसंग के स्मार्टफोन्स जो ही मिल रहे हैं INDIA में वो मैन्युफैक्चर्ड इन INDIA हो रहे हैं, मतलब कि वो INDIA में बिल्डअप हो रहे हैं, उनके सभी पार्ट्स INDIA में बन रहे हैं और तब आपको वो फ़ोन मिलता है। दोस्तों मैंने अभी हाल ही में अपनी एक गैलेक्सी एस नाइन को परचेस किया था सैमसंग डॉट कॉम से, उसमें आपको साफ साफ लिखा हुआ है manufacture in India and made in India. मतलब दोस्तों उनके जो पार्ट्स है, चाहे वो रैम हो, रोम हो, प्रोसेसर हो, सभी चीज़ें INDIA में बन रही है। ऐसे दोस्तों क्या आप Xiaomi के लैपटॉप को पसंद करना चाहते हो? अगर चाहते हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताएं कि क्यों आप चाहते हो, उनमें आपको क्या खास फीचर्स मिलती है और सभी लैपटॉप के तुलना में, जैसे कि Dell, HP, Lenovo, Acer, Asus, MacBook, इन सभी से क्या अच्छा है। और हाँ दोस्तों, अभी बहुत सारे जो Xiaomi के फैंस हैं वो कह रहे हैं कि Mi Notebook Air जो है वो ज़्यादा बेटर देन है एप्पल के Macbook से। दोस्तों ये कैसे कर रहे हैं, मुझे समझ नहीं आ रहा कि कैसे वो तुलना कर रहे हैं एप्पल और Xiaomi को। कोई यहाँ पे तुलना करने की कोई एक बात ही नहीं बनती है कि Xiaomi Macbook से या फिर एप्पल से ज़्यादा बेटर देन है। दोस्तों आपको Xiaomi मतलब कि वो चाह रही है ना कि मतलब वो पूरे वर्ल्ड में ऐसी मार्केट बनाए ताकि उनकी जो नेटवर्थ जो कमाई है वो बढ़ जाए। पर दोस्तों यहाँ के जो इंडियंस लोग हैं वो ये समझने की तैयारी नहीं है कि Xiaomi ऐसा क्यों कर रही है। Xiaomi चाहती है कि वो अपने गैजेट से सभी लोग को एडिक्टेड करे और सभी लोग उनके प्रोडक्ट्स को पसंद करें। और दोस्तों लोग यहाँ पर ऐसे सोचते हैं कि वो आपको कम दाम में, जैसे आप Xiaomi के लैपटॉप, Xiaomi के स्मार्टफोन जो भी आते हैं अभी आपको, वो आपको six G B RAM, sixty four G B storage के साथ जो आपको स्मार्टफोन्स मिलती है वो आपको सिर्फ और सिर्फ ट्वेल्व थाउजेंड या टेन थाउजेंड में मिल जाएगा। पर दोस्तों जैसे ही आप बात करते हैं सैमसंग की या फिर एप्पल की या फिर एसर की। दोस्तों ये सभी फ़ोन्स, स्मार्टफोन्स जो आपको लॉन्च हो रहे हैं, उनकी जो प्राइस होती है, चाहे वो सिक्स जी बी की हो या फिर फोर जी बी की हो, उनकी प्राइस फोर्टीन थाउजेंड के ऊपर होती है। दोस्तों मैं आपको बेसिकली इस वीडियो में यह कहना चाहता हूँ कि Xiaomi के लैपटॉप आप जो अगर खरीदना चाहते हो तो पहले एक बार समझ लो कि Xiaomi ऐसा क्यों कर रहा है। तो दोस्तों Xiaomi एक बहुत ही गलत काम कर रहा है लोगों के साथ। वो अभी कुछ दिन पहले अपनी डेटास को, अपने Xiaomi के यूज़र्स के डेटा को बिना उनके परमिशन के कॉपी करा था अपने चाइना के सर्वर पर। और दोस्तों इनकी जो पोल है खुल चुकी है बहुत सारी कि Xiaomi ऐसा क्यों कर रहा है, और हमें आत्मनिर्भर बनने का जो काम है वो करना है। और हम अगर ऐसा करते हैं तो हमारी जो लोकल वोकल है, लोकल कंपनीज है, उनको ज़्यादा मनोबल बढ़ेगा और उनकी प्रोडक्ट्स INDIA में ज़्यादा बिकेगी। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे कि Xiaomi के लैपटॉप को आपको क्यों नहीं खरीदना चाहिए और Xiaomi ऐसा क्यों कर रहा है। Thank you.